नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में तोस्तों आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसा तरीका जिससे आप इधर अपनी उंगली दबाएंगे और उधर आपका प्यार आपके बारे में सोचने लग जाएगा जी हाँ जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारी जो उंगली है हमारी उंगली की जो नसे है वो हमारे शरीर के अलग-अलग अंगों में गई होती है उसी तरीके से हमारा जो सीधे हाथ की जो उंगलिया है इससे अगर आप अपने उल्टे हाथ की इस उंगली को दबाते हैं जिसमें इस विधी में मैं आपको बताने जा रहे हूं कि कैसे आप अपनी उगली दबाकर अपनी प्रेमी का को या प्रेमी को या फिर जिससे भी आप सची महबत करते हैं, सच्चा प्यार करते हैं, उसे अपने लिए सोचने पर मजबूर कर सकते हैं, उसके मन में अपने लिए सच्च प्यार जगा सकते हैं वो भी आपसे उतना ही प्यार करने लग जाएगा जितना की आप उससे प्यार करते हैं दोस्तों हमारे चैनल पर जो भी वीडियोज हम दिखाते हैं पहले उन्हें हम पूरी तरह से चेक करते हैं उनका जो असर है वो कितना होगा वो देखते हैं और उसक को एक मंतर है मंत्र है ओम्रांञ को टिरानवफा जी हां यह बहुत ही जाधा। शक्तिषाली मंत्र है इस मंतर का उचारण करने से आपकी प्रेम का आपका रूठा हुआ प्यार आपकी बाहों में होगा और बो भी आप से उतनी ही जाधा महबद करेगा जितना की आप करते हैं बस आपको इस मंतर को बोलते समय एक बात का ध्यान रखना है कि आपको अपनी उंगली को अपने दूसरे हाथ की उंगलियों से इस तरह से दबाना होगा इस उंगली को इस तरह से दबाना होगा जितनी बार आप इसे दबाएंगे उतनी बार आपको ये मंतर बोलना है और आपको दबाते हुए ये बात बोलनी है, ये मंतर बोलना है और जैसे ही आप मंतर बोलना बंद करेंगे, उसके तुरंट बाद ही आपकी प्रेमी का या आपका प्रेमी जिसके लिए आपके मन में प्यार होगा, जिसके लिए आप ये मंतर कर रहे होगे, उसका कॉल आपके पा इसे करने से पहले आपको अच्छे से हाथ मूध हो लेना है और स्वच कपड़े पहन कर एक जगे बैठ जाना है अपने सामने इस मंत्र को लिख लीजेगा ओम राम तिरानवेता यह मंत्र बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली है बहुत ही ज्यादा कारगर है जब आप इसे इस त तरह से दबाना है एक बार दबाना है मंत्र बोलना है फिर दबाना है फिर मंत्र बोलना है इस तरह से आपको 51 बार करना है और आपका काम हो जाएगा तो दोस्तों इस मंत्र को आप करके देखी अगर आपकी कोई और समस्या है कुछ और परेशानी के बारे में अगर आप हम से पूछना चाहते हैं तो हमारे नंबर पर कॉल करके आप हमसे बात भी कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों